हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका A to Z पर मैं अजित कुमर आप लोगों का स्वागत करता हूँ आज का हमारा टोपीक है हिंदी ब्याकरण से जो की यह हमारा सीरीज स्टार्ट हो रहा है इसमें जो भी टोपीक आएगा उसको हम लोग बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे तथा समझेंगे तो हिंदी ब्याकरण में हमारा पहला टोपीक है वर्ण विचार यानि की arrangement of letters यानि की किसी भी सब्द को हम लोग किस परकार से arrange करते हैं यानि की सजाते हैं किता सब्द से वॉक्य बनाते हैं इसमें हम लोग सीखें कि भासा का मतलब की जो 1 से क्या-क्या मतलब की सुरूत हुआ है और हम लोगों का सब्द है किस परकार से बनाते हैं तो चलिए की बहुत सारी परिभाषा है जैसे कि भासकी सबसे चोटी कई को बन यानि कि जो भी हम अपने समाझ में बहांसा भोलते हैं उसमें जो अगर भासकी जो शुरुवात हुई है इसके उत्पती हुई है तो वो कहां से हुई है यह जो भासा के उत्पती हुई है तो वो कहां से हुई है वर्ण से वर्ण जो वही पर रहा है कि भासा की जो सबसे छोटी इकाई है यानि कि यह मतलब कि जो भासा हम लोग बोलते हैं वर्ण से छोटी के को वको कोई नहीं हो सकती है तो फ़ोह बहुण जो है भासा की सबसे छोटी इक्वाइए इन फिर आगे बाद करते हैं जिसका खुंड्यक कर्दा माल किया सकते जब यह भासा कि छोटी इकाई है यानि कि इसका और दोग दिवाजित नहीं कर सकती वर्ण को हम लोग और तोड़ नहीं सकते हैं जैसे में हमने यहां पर आधा को लिखा है और लिखा है यानि कि हिंदी में कोई भी अगर अक्षर है और उसके नीचे हम लोग हलंत लगा देंगे तो उसे हम आधा पड़ते हैं जैसे कि यहां पर हमने को लिखा है यहां पर जो इसे कँ है उसके निचे हमने अच्छर भी बोलते हैं और वड़न जो है इसको द्वनी भी बोल सकते हैं और विभाज इतना किया जा सके यानि कि जिसे और छोटी से छोटी चीजों में विभाजित न किया जा सके उसे वर्ण करते हैं और वर्णों को हम लोग और क्या करते हैं ध्वानी और आउच्छर अब आगे हम लोग देखते हैं कि वर्णों के समुख को वर्ण माला करते हैं यानि बहुत सारे वर्ण मिलकर क्या बनाते हैं, वर्ण माला, तो हिंदी में हमारा वर्ण माला है कुर्ण, वर्णों की जो संक्या है चोगाली से, यानि की हिंदी में जो भी जितने सारे वर्ण है, उनकी संक्या कितनी है, चोगाली से, तो आएए नीचे हम लोग उसको देख क्या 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 करें। और जो जो बहुत सारा बुख होगा कहीं पे यानि कि बहुत सारे जो बुख हुंगे तो उसे हमरा क्या बनेगा? कुस्तकाले बनेगा तो हमने आपको यहाँ पे यह समझाने का कोसिस किया है कि one से हम लोग का किस परकार से उत्पती होती है सब्द की? बहासा की उससे क्या क्या बंता है कहाणी की दॉप करकेस कि च्के लोग लिख सकते हैं इसके सबसे च्छोटी यकाइई कौन से होती हिसके बाद हमने यहां पर बाटा है जब हमने कहा कि 1444 तर बंहें लिश्य को पड़नाय ना तभी तो हम लोग जानेंगे कि किसे कहते हैं और यह 44 वंड कौन-कौन से होते हैं तो वंड को हमने दो भागों में बाता है एक होगे आपका स्वर वंड एक होगे आपका बियंजन वंड तो अगर स्वर वंड की बात की जाए तो इसकी संख्या 11 होती है और बियंजन वंड की बात की जाए तो इसकी संख्या तो जो वर्ड बिना किसी वर्ड की सहायता से बोला जाए यानि कि एक ऐसा वर्ड जिसको बोलने के लिए किसी और वर्ड की सहायता नहीं लेनी है कि इसको बोलने के लिए किसी किसहायता नहीं लेनी है सिधे एकदम बोल देनी है उसको क्या बोलेंगे तो स्वर्ड किसे स्वर्ड तो हो गया उसके बाद जैसे में देखते हैं ऑ अ हरसाई दिर्खई बार्शाव री ए ऐ ओ यह सब जो हुगा यह हमारा स्वर्ड है और स्वर स्वर और एक ही आपका प्लूट स्वर कौन कुन से स्वर को कितने भागों में बाटेंगे इंडलीक्या क्या बिचले क्लिजों कि इसको बातों cane यानि कि हऒ्रस्वा देल के प्लूथ इंग्लीस में क्या बोलेंगे सौट लांग लांगर तो चलिए इसको भी अब अब हम लोग बारी बारी से पढ़ते हैं कि कौल ऊधी उदाहारण कौstatा है is जो हमारा wordnelle में बहुत ही कम समय लगता है। उसे क्या हिम लोग ह्रस्वा। यहां पर इंगलिस में लिखा भी है स्वर्ट सुट भविए। यारि कि बहुत कम समय कम छोटा सा। तो जिसको बहुत कम समय लगे उसारण करने में उसे हिम मैंने की बोलेंगे हरस्वस्वर तो ह prends कौन से होते हैं और हो गया फोगया आ हो हो गया है कि कि इसको बोलिए न कितनी आसारी सरो इसमोंग कितना जल्दी बोल से महां बोल देते हैं इसमें बहुत ही काम टाइंग लगता है सब्सक्राइब मतलब कि जिस वन्रेके उचारण में हरस्वा स्वर यानि कि मुल्ड स्वर से जो है अधिक समय लगता है उसे हम लोग क्या बोलेंगे दिर्ग स्वर बोलेंगे, यानि कि जो मुल्ड स्वर होता है न उससे दो गुना अगर हमे siitä हम लोग समय लागे और इन सभी को बोलने में थोड़ा हरस्वसे हम लोगों ज्यादा टाइम लग रहा है जैसे की आ दिर्गई यानि की उसके बाद दिर्गव ए आय ठिक इसको हमने समझ लिया अब आते हम लोग प्लूट सवर यानि की लास्ट वाले में तो लास्ट वाला जुन है हमारा इसको अंगरे जी में लॉंगर भाविल बोलते हैं इसको हम लोग रेंग तो वह लाएकि उचारण मों सब्सकु अंगना समय लगता है जैसे की हम इसमें तिम मुसले ऑप ट्रूट 서 इसको बोलने में बहुत कम समय इसको बोलने में इससे थोड़ा सा जागा इसको बोलने में तीगुना समय और कौन-कौन से होते हैं दिर्ग में आ बड़ी ई बड़ी उ ए और और आ जाएगा उसके बाद प्लूत में कौन सा जाएगा प्लूत में मतलब की बहुत समय लगता है जैसे ओ तो हमने यह गारण लिखा है यहां पे गारण के लिए देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौव दस एग्या सबसे पाले बात करें किसे हैं बैजन में क्या है जिन वर्ड़ों का उचारण स्वर्व की सहयता से किया जाता है आप जो यहां पे स्वर्ड़िए इसमें हमें बोलने के लिए किसी वी वर्ड़ न होती थी किसी भी जरूरत नहीं होती थे अगर हम बन के सी रया लेने पर की जो भी हम उचारन करेंगे ऑनी यानि की स्वर की सहायता होगी यानि की स्वर हमारा गोलने में हेलप करेगा उसके उचारन में उसको हम लोग क्या गोलेंगे बियांजन बढ़ गव नहीं चानवा है इने के उच्चारण में हवार रुक कर मुख से निकलती है जैसे कि हम लोग को जैसे को बोल रहे हैं को से नहीं है यहां पर गवार यहां पर और यह दुनों से मिल कर हमारा बना कोई भी जो अक्षर है वह दो अक्षरों से मिलके बना है जैसे हमारा की मौ है तो मौ कौन लोग क्या लिखेंगे मौ और नीचे में हलंग तो उसको पढ़ेंगे आधा मौ और और यह दोनों से मिलकर मौ का लिए माणगोता है पूड़ा तो इसमें हावा यहावा ब्यंंजन में रुक कर हमारे मूग से निकलती है कुछ उसके बात करते हैं हीनदी के सभी के रoquं आर जाते है इतना समझ लिया, अब जिस परकार से स्वर वंड तीन परकार के होते थे, उसी परकार ब्यंजड वंड भी तीन परकार के होते हैं, पून पून से, तो एक होता है आपका असपर्स ब्यंजड, एक होता है आपका असपर्स, असपर्स क्या बोल रहा है कि उचारण में जीब औ करना होगा और जीव और मुhn करना होका अगर जिव और है इसे हमनों से हमोग क्या घृताई करना होगा हुआ अगर दुसरे को छूएगा तो उसको क्या बले गते हैं चाहा से कहा तक होते हैं जैसे कि अधकर फॉटीज है धुब क्वास होते हैं कौँ से लेकर हमारा मौत आता है जानि कि क्वास लेकर जो मौत आएगा उसको अस पर्स ब्यांजन करेंगे और असवर्ष बेंजन की संक्या कितनी होती हैं? 25 तो चलिए देखते हैं कौन कौन से 25 होते हैं यही होगी आपका का, खा, गा, भा, अंगा चा, छा, जा, जा, या अठा, ठा, डा, ढडा ता, ठा, दा, धा, और ना पा, ठा, बा, भा, पा, और मा यह टोटल जोएकुल 25 जैसे को से लेकर अंगा तक 5 होते हैं तो 5 और यह 5 का बोल गया है यहां से लेकर यहां तक फिर यहां से लेकर यहां तक एक दो तीन चार पांच यानिकि एक में पांच होते हैं यानिकि पांच-पांच 25 तो असपर्स बेंजन 25 हमने पढ़ लिया अब आगे चल दें अंतर्स्त बेंजन किसे करते हैं तो बोलें कि इसके उचारणों में वायू बहुत कम समय तक रुखती है जैसे कि हम कोई भी सब् उच्पर्स को पढ़ लिया अब उस्म को पढ़ते हैं उस्म उस मतलब इससे नाम से असपरशोगा की गर्मी पैदा करना यानि कि कुछ गरम हावा जैसा निकलना तो उसम कीसे कहते हैं उचारण में मुख रगड खाने से हावा में जो गर्मी उतवन होती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं उसम व्ययंजण बोलते हैं यानि जिस अक्छर को बोलने में हमें मुह की रगड होगा और उससे जो गर्मी निकलेगी बाहरा या उसमा निकलेगा उसपो क्या हम लोग ऑलेंगे उसम क्या बियंजन कोन को सो जो ए reflections सब्सक्राइब इसको बोलते हैं है तलावींत सब दांती सब और हैं यहां से हमें क्या क्या वन से लेकर मौदink फिर देख़ों हम लोग उसमें गया देखां पलावींत लेकर होत है जारिक शकी देखिए हैं इसका तो इसलिए हमने बत रहे था कि हिंदी में जो वर्ण होती है कुल वर्णों की संक्या चोवालीस होती है तो इस परकासे फ्रेंट्स आज हमने वर्ण विचार को बहुत ही अच्छी तरह से पढ़ा मुझे उमीद होगी कि आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा और याद भी हो गया होगा तो चलिए तुरंत में हम लोग क्वीक रिवाइज कर लेते हैं सबसे पाहले व वर्ण को क्या बोलते हैं हम लोग अक्छर या ध्वानी बोलते हैं और हिंदी वर्ण माला में हमारी वर्ण की संख्या 44 होती है और बहुत सारे वर्ण मिलकर क्या बनाते हैं वर्ण माला बनाते हैं अब हमने यहां पर क्या बताए था वर्ण या अक्छर मिलकर क्या बनाएं पिर हमने यहां पर स्वर्वर्ण के संख्या 11 होती है इसको इसको बोलेंगे मतलब किसी वर्ण की जाहता नहीं पड़ें इसकी संख्या 11 और से लेकर आप और तक पढ़ दीजिए वह आपका स्वर्वर्ण तो हरस्वर्ण कि क्या होगा बनले में बहुत कम समय लगे गा ør काट में उससे थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा उसके बाद सब से ह्यादा समय लगेगा, यहां के थोड़ा सा देखलिक जाहरस्व में कौन-कौन सा आता है और छोटी इ छोटी उप और री दिल में इसको तो बोलने से भी हमें पता चल जाएगा अब आगे हमने क्या पढ़ा है यहां पर बियंजनवन क्या होता है कि इसके उच्छारण में यह इसको बोलने में हमें किसकी जलूरत होती है यानि कि ओ आटी इसमें जलूरत होती है उसके बाद इसको बोलने में हावा जो है मुह से हमारे थोड़ा सा रुपकर निकलती है बियंजनवन भी कितने परकार के होते हैं तीन परकार के एक हो गया असफर्स एक हो गया आपका अंतरस्त एक हो गया यानि कि एक दुसरे के जीव और मुह असपर्स करेगा अन्थस्थ में थोड़ा सा हावा बाहर निकलेगा उसके बाद उसमे में मतलब की गर्मी निकलेगी या मोक से उसमा निकलेगा तो इस प्रकार से फ्रेंड्स हमने बहुत ही अच्छे प्रकार से आज वर्ण विचार को पड़ा आगे ही यह से ब्याकरन का जो हमारा सीरीज होगा चालू होगा और उसमें जो विभीन हमारा पहलू है उसमें हम लोग अच्छे से बात करेंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिन जैवार थेंक्यू